हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आज का टॉपिक है प्रतिरक्षा तंत्र, immune system. Immune system, प्रतिरक्षा तंत्र। प्रतिरक्षा तंत्र क्या है? हम लोग ह्यूमन डिजीज पढ़ चुके हैं, मानव रोग पढ़ चुके हैं। और मानव रोग जब होता है तो कोई, हम लोग जानते हैं कोई पैथोजेंस आता है, और वहाँ पैथोजेंस क्या होता है हम लोग डिस्कस किए थे। पैथोजेंस मतलब वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, निमेटोड्स, कुछ भी जो रोग उत्पन्न करता है उसे पैथोजेंस बोलते हैं। तो पैथोजेंस जो है रोग उत्पन्न करता है, तो उस रोग से हमारा शरीर, हमारी कोशिका, हमारी बॉडी किस प्रकार से लड़ेगी, किस प्रकार से रिएक्ट करेगी, उसके लिए एक तंत्र आता है प्रतिरक्षा। रक्षा इसमें शब्द भी है, तो प्रतिरक्षा तंत्र, immune system, प्रतिरक्षा प्रणाली, डिफेंस मैकेनिज्म क्या होता है? ये दो प्रकार का होता है, स्पेस नॉन स्पेसिफिक और specific defence. Non specific defence और स्पेसिफिक डिफेंस। नॉन स्पेसिफिक का मतलब कि एंटीबॉडी बनाए बिना ही किसी प्रकार से एंटीजन से, जब एंटीजन रोग उत्पन्न करते हैं, शरीर में आते हैं, एंटीजन प्रवेश करते हैं, तो उस एंटीजन से हमारा शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र लड़ता है, और बिना एंटीबॉडी बनाए ही अगर लड़ता है तो उसे स्पेसिफिक डिफेंस बोल, सॉरी नॉन स्पेसिफिक डिफेंस बोलते हैं। और एंटीबॉडी बनाकर अगर लड़ता है तो उसे स्पेसिफिक डिफेंस बोलते हैं। आगे देखते हैं फिर, नॉन स्पेसिफिक डिफेंस दो प्रकार का होता है, एक एक्सटर्नल डिफेंस, एक्सटर्नल डिफेंस, एक इंटरनल डिफेंस। एक्सटर्नल डिफेंस यानी कि शरीर को, शरीर के बाहर शरीर को अंदर आने से रोकता है, यानी कि इस पर पैथोजेंस अंदर ना आने पाए, इसको यानी कि पैथोजेंस की रोकने का जो प्रोसेस है वो एक्सटर्नल डिफेंस में आएगा। इंटरनल डिफेंस में क्या होगा, अगर पैथोजेंस अंदर आ गया शरीर के अंदर तो उसे मारने के लिए बिना एंटीबॉडी बनाए, क्योंकि एंटीबॉडी बना देंगे तब तो स्पेसिफिक डिफेंस में आ जाएगा, तो बिना एंटीबॉडी बनाए ही उसे मारने की प्रक्रिया जो है इंटरनल डिफेंस कहलाती है। एक्सटर्नल डिफेंस को, एक्सटर्नल डिफेंस यानी कि जो शरीर के बाहर ही उसको रोक, रोकना है, पैथोजेंस को शरीर के अंदर आने से रोकना है, उसे फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बोलते हैं। शरीर के अंदर अगर घुस गया किसी का प्र, किसी प्रकार से और शरीर के अंदर अंदर पैथोजेंस चला गया तो उसको बिना एंटीबॉडी बनाए ही मारना ही सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस कहलाता है। और अगर ये भी काम नहीं किया, इससे भी सफल हो गया, तो एंटीबॉडी उसके खिलाफ में एंटीबॉडी बना देना और एंटीबॉडी बनाकर उसे मार देना, ये थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस कहलाता है। तो तीन लाइन ऑफ डिफेंस होते हैं, first line of defence, second line of defence और third line of defence. First line of defence इसे एक्सटर्नल डिफेंस कहते हैं, second line of defence internal defence बोलते हैं, और third line of defence specific defence होता है।
फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस यानी कि एक्सटर्नल डिफेंस दो प्रकार का होता है, फिजिकल बैरियर और केमिकल बैरियर। फिजिकल बैरियर और केमिकल बैरियर, यानी कि फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है क्या, बस यही है कि शरीर को अंदर आने ना दे, सॉरी एंटीजन को अंदर ना आने दे, एंटीजन को शरीर के अंदर आने से रोक दे, यही है फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस। तो दो प्रकार से रोका जा सकता है, एक फिजिकल बैरियर बनाकर, एक केमिकल बैरियर बनाकर। बैरियर मतलब किसी को रोकने वाला जो पदार्थ है वो रोकने वाला जो चीज़ होता है उसे बैरियर कहते हैं ना। जैसे रेल गुजरती है और ट्रेन होते हैं, एक, एक रोड होता है और रोड पर से ट्रेन हो, ट्रेन की पटरी होती है, रेल गुजरती है, तो उस समय बैरियर लगा कर रोक दिया जाता है, क्रॉसिंग जिसे बोलते हैं, तो वो बैरियर होता है। तो फिजिकल बैरियर यानी कि फिजिकल रूप में बैरियर बनाकर, और केमिकल बैरियर यानी कि क्यों नहीं कोई केमिकल पदार्थ रिलीज करके बैरियर बना दिया जाए। फिजिकल बैरियर को स्ट्रक्चरल बैरियर अथवा एनाटॉमिकल बैरियर कहते हैं और केमिकल बैरियर को फिजियोलॉजिकल बैरियर या फंक्शनल बैरियर कहते हैं। ध्यान देंगे, ये फिजिकल है, ये फिजियोलॉजिकल है बैरियर। आगे देखते हैं, ये आप देख सकते हैं जब एग्जाम देने जाते हैं तो एग्जाम अगर देने कोई जाता है, एग्जाम देने के लिए, किसी चीज़ का भी एग्जाम देने के लिए, तो एग्जाम देने के लिए जाता है तो क्या होता है, सबसे पहले गेट पर, एग्जाम हॉल के बाहर ही गेट पर ही चेक होता है, कई प्रकार से चेक हो जाता है। तो ये गार्ड लोग हैं और ये चेक कर रहे हैं, ये अभ्यर्थी हैं, अभ्यर्थियों को चेक किया जाता है गार्ड पर ही, तो इसे बोलते हैं, इसे बोल सकते हैं आप एक्सटर्नल डिफेंस, यानी कि अभी बाहर चेक हो रहा है तो इसे एक्सटर्नल डिफेंस बोलते हैं अथवा फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बोल सकते हैं। ये है एग्जाम हॉल में प्रवेश कर गए, एग्जाम देने लगे, उसी समय ऐसा यंत्र लेकर एक, एक आदमी आता है और आयरिस चेक करता है तथा थंब लगवा कर वो भी चेक करता है, बायोमेट्रिक भी चेक करता है। तो आयरिस ले लेता है और बायोमेट्रिक ले लेता है एग्जाम देते समय एग्जाम हॉल के अंदर। तो एग्जाम हॉल के अंदर ये काम होता है, तो इसे इंटरनल डिफेंस बोल सकते हैं अथवा सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस बोल सकते हैं। ये एग्जाम हॉल के बाहर होता है, ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, एक्सटर्नल डिफेंस है। एग्जाम देते समय ये वाला काम होता है, यानी कि बायोमेट्रिक और ये आयरिस मैट्रिक, तो ये इंटरनल डिफेंस से बोल सकते हैं अथवा सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस बोल सकते हैं। आप किसी बार कारण बस यहाँ से बच के यहाँ, यहाँ गए, यहाँ से भी बच गए अगर और फिर पास कर गए तो क्या होगा, डीबी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उस समय जांच होगी और उस समय पकड़ लिए जाएंगे और उस समय जेल भेज दिया जाएगा। तो इस प्रकार से ये होगा थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस। तो इस प्रकार से तीन लाइन ऑफ डिफेंस इस यहाँ से रिलेट्स कर सकते हैं। फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस एक्सटर्नल डिफेंस है, जहाँ पर शरीर के बाहर ही पैथोजेंस को आने से रोका जाता है। सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस में इंटरनल डिफेंस है, यानी कि पैथोजन शरीर के अंदर तो पहुंच गया है तो उसे शरीर के अंदर रोकना है, लेकिन उसके प्रति एंटीबॉडी बनाकर नहीं रोकना है, बिना एंटीबॉडी बनाए ही रोकना है। अब किस प्रकार से रोका जाएगा आगे देखेंगे। और थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में क्या है, अगर इससे भी नहीं रुका तो इसके खिलाफ एंटीबॉडी बनाएंगे और एंटीबॉडी बनाकर रोकना, ये थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस है। आगे पढ़ते हैं फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस को। एक्सटर्नल डिफेंस या फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस। हमने बताया एक्सटर्नल डिफेंस या फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस दो प्रकार का होता है, एक फिजिकल बैरियर, एक केमिकल बैरियर। फिजिकल बैरियर को स्ट्रक्चरल बैरियर या एनाटॉमिकल बैरियर बोलते हैं और केमिकल बैरियर को फिजियोलॉजिकल बैरियर अथवा फंक्शनल बैरियर बोलते हैं। इसमें क्या होता है, एक्सटर्नल बैरियर में, फिजिकल बैरियर में त्वचा और म्यूकस झिल्ली के द्वारा इसको रोका जाता है। पैथोजेंस को शरीर के अंदर आने से रोका जाता है। कौन रोकता है? त्वचा और म्यूकस झिल्ली के द्वारा रोका जाता है। त्वचा पूरे शरीर पर होती है, आप जानते हैं, बाहर से होती है। त्वचा पैथोजेंस को आने से रोकती है, बाहर से ही रोक देती है, तो इसे एक्सटर्नल बैरियर कहते हैं। आने वाले पैथोजेंस को रोकता है त्वचा। त्वचा में होता है स्वेद, पसीना होता है, तो पसीना स्वेद त्वचा को, पसीना अथवा स्वेद त्वचा को एसिडिक बनाए रखता है। त्वचा जब पसीना निकलता है तो एसिडिक बनाए रखता है, या तैलीय ग्रंथियां त्वचा को नम बना देती हैं और नम बनाती थी, इस प्रकार से एक बैरियर क्रिएट हो जाता है। बैरियर क्रिएट हो, हो जाता है तो अंदर नहीं आ, उसमें चिपकने लगता है तो अंदर नहीं आ पाता है पैथोजेंस, तो ये भी काम करती हैं। लाइसोजाइम, लाइसोजाइम का मतलब होता है आंसू, लार और म्यूकस का एंजाइम। आंसू, लार, आंसू, लार और म्यूकस का एंजाइम। तो आंसू, लार और म्यूकस का एंजाइम जो होता है ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के सेल वॉल को तोड़ देता है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया क्या होता है और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया क्या होता है, ये अभी देखेंगे, बाद में देखेंगे, इतनी जरूरत है नहीं, आप नहीं बस इतना जाने कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के सेल वॉल को ये तोड़ देता है। कौन? फिजिकल बैरियर। ये म्यूकस झिल्ली आहार नाल में होती है। हमने ये देखा आंसू कहाँ होता है ये तो पता है, आंख में होता है। लार भी पता है कहाँ होता है, मुंह में होता है, लेकिन म्यूकस झिल्ली कहाँ होती है? तो ये म्यूकस झिल्ली जो है आहार नाल में होती है। आहार नाल जहाँ से भोजन ग्रहण करते हैं, भोजन जिसके माध्यम से पेट तक जाता है। आंखों में होती है, आंखों में भी होती है, नाक में, श्वसन नाल में जिस पथ से के माध्यम से श्वसन करते हैं वो पूरी पथ में होती है, मूत्र मार्ग में होती है इत्यादि। यानी कि जहां जहां से संभावना है पैथोजेंस के शरीर के अंदर प्रवेश करने की, वहां वहां ये म्यूकस झिल्ली होती है। और ये म्यूकस झिल्ली क्या करती है, यह पैथोजेंस को अपने अपने से चिपका लेती है। पैथोजेंस क्योंकि चिपचिपी होती है तो अपने से चिपका लेती है पैथोजेंस को और आगे बढ़ने से रोक देती है। तो इस प्रकार से ये फिजिकल बैरियर क्रिएट कर रहा है, कोई रिएक्शन फिएक्शन नहीं कर रहा, सिर्फ ऐसे ही रोक दे रहा है फिजिकली रूप में।
केमिकल बैरियर क्या होता है? इसमें आता है त्वचा एवं म्यूकस झिल्ली का स्रावित पदार्थ आता है। केमिकल पदार्थ आएगा इसमें ना, केमिकल बैरियर है तो। इसमें त्वचा में स्वेद ग्रंथियां, त्वचा में स्वेद ग्रंथियां, तैलीय ग्रंथियां होती हैं, आंखों में लेक्राइमल ग्रंथियां और पेट में उपस्थित एचसीएल, ये क्या करते हैं? पैथोजेंस को ये मार देते हैं, पैथोजेंस को। वजाइना में होता है लैक्टोबैसिलस एसिडोफिल्स बैक्टीरिया। वजाइना में लैक्टोबैसिलस एसिडोफिल्स बैक्टीरिया होता है। ये क्या है? एसिडोफिल्स। तो एसिडोफिल्स बैक्टीरिया है तो नाम से ही है, स्पष्ट है, तो एसिडोफिल्स है तो एसिड में बदलेगा। तो ये क्या करेगा? वजाइना में ग्लाइकोजन होता है और उस ग्लाइकोजन को लैक्टिक एसिड में बदल देता है। एसिडोफिल्स लैक्टोबैसिलस एसिडोफिल्स बैक्टीरिया क्या करता है? ग्लाइकोजन को एसिडो लैक्टिक एसिड में बदल देता है। वजाइना के सेल वॉल में ग्लाइकोजन उपस्थित होता है। ग्लाइकोजन दरअसल भोजन के भोजन के माध्यम से ग्लाइकोजन को खाया जाता है। जब डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे। तो वजाइना में भी तो पूरे शरीर में कोशिका है और शरीर के कोशिकाओं तक ही कार्बोहाइड्रेट पहले ग्लूकोज बदलता है फिर ग्लाइकोजन बदलता है, वहां देखेंगे। तो ग्लाइकोजन क्या होता है? पूरे कोशिकाओं के पास होता है। तो वजाइना में भी तो कोशिकाएं होती ही है। तो वजाइना में <clears throat> कोशिकाओं के पास जो ग्लाइकोजन उपस्थित होता है उस ग्लाइकोजन को लैक्टिक अम्ल में बदल देता है। कौन बदलता है? लैक्टोबैसिलस एसिडोफिल्स बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया बदलता है। और ये क्या करता है? उसको एसिड है तो पैथोजेंस को मार देता है। यकृत में स्रावित पित्तरस, यकृत लीवर में पित्तरस होता है जो हरे रंग का होता है। और हरा किस लिए होता है? क्योंकि बिलीवर्डिन पिगमेंट बनता है। वहां पढ़ेंगे, अभी इसको बारे में हम लोग पढ़े नहीं है, डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे। तो बिली यकृत में लीवर में बिलीवर्डिन और बिलीरुबिन पिगमेंट बनता है। बिलीवर्डिन के कारण ही पित्तरस का रंग हरा होता है और बिलीवर्डिन पिगमेंट के कारण, सॉरी बिलीरुबिन पिगमेंट के कारण कभी कभी पीलिया हो जाती है, क्योंकि पीले रंग का बिलीरुबिन होता है, बिलीवर्डिन हरे रंग का होता है। तो पित्तरस ये भी पूछा जाता है कि पित्तरस किस कारण हरा होता है, तो बिलीवर्डिन पिगमेंट के कारण आगे आएगा। तो यकृत से स्रावित पित्तरस पैथोजेंस को मार देता है। ये कानों में सेरुमिन यानी कि ईयर वैक्स होता है, ईयर वैक्स को सेरुमिन बोलते हैं, यानी कि ईयर वैक्स जो होता है कान में, कान की जो मैल होती है वो उपस्थित उपस्थित होता है। ये क्या करता है? ये अपने आप अपने से इनको पैथोजेंस को अपने से चिपका लेता है और इनको चिपका के वहीं पर मार देता है कानों में, अगर कान के माध्यम से इंटर करना चाहें तो। तो कहीं से भी इंटर नहीं करने देते हैं। तो ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है जिसमें फिजिकल बैरियर और केमिकल बैरियर आता है। आप लोग अब तक समझ गए होंगे फिजिकल बैरियर और केमिकल बैरियर को। अब आता है सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस।
अगर बाहर से किसी प्रकार से धोखा देकर अंगों को और इंटर कर गया, पैथोजन इंटर कर गया, तो सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस आएगा। कहाँ जाएंगे? बाहर से आ गए, इंटर बाहर से चेकिंग के दौरान इधर उधर से भाग के आ गए, तो एग्जाम हॉल में भी चेक हो जाए, सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस आएगा। सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस, इसमें हम लोग पढ़ेंगे WBC, interferons, inflammatory reactions, fever, NK cells, complement proteins, इन सब के बारे में इंटरनल डिफेंस में पढ़ेंगे सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस में। तो डब्ल्यूबीसी को उठाते हैं, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट्स बोलते हैं हम लोग। सर्कुलेटरी सिस्टम में इस बात को पढ़ चुके हैं, परिसंचरण तंत्र में, जिसमें हृदय हृदय के बारे में पढ़े थे। ये दो प्रकार का होता है, ग्रेनी ल्यूकोसाइट्स कणिका में डब्ल्यूबीसी, अग्रेनी ल्यूकोसाइट्स अकणिका में डब्ल्यूबीसी। कणिका में डब्ल्यूबीसी दो तीन प्रकार की होती है, न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स और बेसोफिल्स। हम लोग वहाँ बता हमको वहाँ बताए थे कि बेसोफिल्स जो होता है ये बेस वर्ण के द्वारा वर्णित होता है, इओसिनोफिल्स एसिड वर्ण के द्वारा वर्णित होता है, इसीलिए एसिडोफिल्स भी इसे बोलते हैं। और इसे बेसोफिल्स इसका नाम ही है, क्योंकि बेस का मतलब क्षार ही होता है और एसिड का मतलब अम्ल होता है, तो इओसिन का मतलब भी अम्ल होता है। तो इओसिनोफिल्स, एसिडोफिल्स इसको बोल सकते हैं और न्यूट्रोफिल्स को फैगोसाइट्स बोलते हैं। इन सब बातों को हम लोग वहाँ पढ़ चुके हैं। न्यूट्रोफिल्स को फैगोसाइट्स बोलते हैं। उसके बाद अग्रणी ल्यूकोसाइट्स अकणिका में डब्ल्यूबीसी में आता है, मोनोसाइट्स और लिम्फोसाइट्स। हम लोग हम वहाँ बताए थे कि मोना डार्लिंग सबसे लंबी होती है, तो मोनोसाइट सबसे बड़ी कोशिका होती है। इसे मैक्रोसाइट्स भी कहते हैं मोनोसाइट्स को। और लिम्फोसाइट्स दो प्रकार का होता है, टी लिम्फोसाइट, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट्स। आगे देखेंगे, ये हम लोग पढ़ रहे हैं immune system. तो immune system में सबसे महत्वपूर्ण अगर डब्ल्यूबीसी कोई है तो लिम्फोसाइट्स ही है। लिम्फोसाइट्स दो प्रकार का होता है, आगे देखते हैं। न्यूट्रोफिल्स जो हो, अभी को इसको हम हम लोगों ने फैगोसाइट्स बोला था। फैगोसाइट्स कोशिका न्यूट्रोफिल्स को, ये बैक्टीरिया को खा जाते हैं, इसलिए इन्हें माइक्रो पुलिसमैन ऑफ ब्लड कहते हैं। डब्ल्यूबीसी है तो ब्लड में ही होगा, क्योंकि ब्लड की ही कणिका है ना डब्ल्यूबीसी, तो डब्ल्यूबीसी का एक प्रकार है, तो ब्लड में होगा, इसलिए माइक्रो पुलिसमैन ऑफ ब्लड कहते हैं। माइक्रो पुलिसमैन क्यों? क्योंकि बैक्टीरिया को ये खा जाते हैं ना, इन्हें फैगोसाइट्स बोलते हैं। इओसिनोफिल्स या एसिडोफिल्स, हमने बताया इओसिनोफिल्स को एसिडोफिल्स बोलते हैं। इओसिन का मतलब एसिड होता है। इनकी संख्या एलर्जी के समय में बढ़ जाती है। इनसे हिस्टामिन का स्रावण, हिस्टामिन एक प्रोटीन है, तो हिस्टामिन का स्रावण होता है एसिडोफिल्स से। बेसोफिल्स, इससे हिस्टामिन, सेरोटोनिन एवं हेपरिन, हिस्टामिन, सेरोटोनिन और हेपरिन, ये जो है एंटीकोएगुलेंट फैक्टर है, इनका स्रावण होता है।
मोनोसाइट्स या मैक्रोसाइट्स, ये इन्हें एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स बोलते हैं। मोनोसाइट्स मोना डार्लिंग को एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स बोलते हैं, क्योंकि ये मैक्रोफेज सेल्स बनाती है और मैक्रोफेज क्या करती है, पैथोजेंस के टुकड़े करके टी लिम्फोसाइट तक भेज देती है। अभी लिम्फोसाइट्स के दो प्रकार देखेंगे, बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स। तो अभी ये क्या करती है, मोना डार्लिंग क्या करती है, पैथोजेंस को उठाकर और कई टुकड़े करती है और कई टुकड़े कर करके टी लिम्फोसाइट तक पहुंचा देती है, टी लिम्फोसाइट तक ट्रांसफर कर देती है। T for transfer, T for T lymphocytes. Lymphocytes दो प्रकार का होता है, बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स। बी लिम्फोसाइट दो प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, प्लाज्मा b cells और memory B cells. T lymphocytes चार प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, helper T cells, killer T cells, suppressor T cells और मेमोरी टी सेल्स। तो लिम्फोसाइट दो प्रकार का होता है, बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स। बी लिम्फोसाइट्स दो प्रकार के कोशिकाओं से मिलकर बना, plasma B cells, memory B cells. T helper T cells क्या है, टी लिम्फोसाइट्स चार प्रकार की कोशिकाओं से मिला, helper T cells, killer T cells, suppressor T cells और मेमोरी टी सेल्स। आगे देखते हैं बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स में थोड़ा सा अंतर देख लेते हैं। बी लिम्फोसाइट्स हिमेटोपोएसिस के द्वारा लाल अस्थि मज्जा में बनता है। हिमेटोपोएसिस शब्द है हिमेटो, हिमेट से बना है, यह शब्द है हिमेट। और हम बता चुके हैं कि हिमेट जहां भी शब्द आएगा हिमेट, तो हिमेटोलॉजी रुधिर का अध्ययन होता है ना, हिमेटोलॉजी रुधिर का अध्ययन, तो हिमेट जहां भी है उसका मत, मतलब रुधिर ही होता है। तो ये रुधिर मतलब ब्लड। अब पोएसिस ये भी बता चुका हूँ कि जहां भी शब्द पोएसिस आए तो उसका मतलब होता है किसी चीज का उत्पादन करना, सिस आए तो किसी चीज की अधिकता होना, पीनी आए तो किसी चीज की कमी होना। सर्कुलेटरी सिस्टम में इस बात को पढ़ चुके हैं। तो हेमेटोपोएसिस यानी कि रक्त का निर्माण कहाँ होता है, लाल अस्थि मज्जा में होता है। स्केलेटल सिस्टम में बताए थे कि लाल अस्थि मज्जा होती है, पीली अस्थि मज्जा होती है। लाल अस्थि मज्जा में ब्लड का निर्माण होता है, पीली अस्थि मज्जा ब्लड का निर्माण नहीं करती है, लेकिन आकस्मिक परिस्थितियों में पीली अस्थि मज्जा भी ब्लड का निर्माण करती है। सामान्य परिस्थितियों में लाल अस्थि मज्जा में होता है। तो ये क्या होता है, हेमेटोपोएसिस कहाँ होगा, लाल अस्थि मज्जा में। तो हेमेटोपोएसिस के द्वारा बी लिम्फोसाइट बनता है, क्योंकि डब्ल्यूबीसी का एक प्रकार है और डब्ल्यूबीसी ब्लड का एक कणिका है। टी लिम्फोसाइट्स ये भी हेमेटोपोएसिस के द्वारा लाल अस्थि मज्जा में बनेगा, दोनों वहीं बनेगा। बी का विकास बोन मैरो में होगा, B for B, B lymphocytes, B for bone marrow, और टॉन्सिल्स में भी और स्प्लीन में भी, मतलब तिल्ली में भी यहाँ पर थोड़ा बहुत विकास होगा। टी लिम्फोसाइट्स का विकास थाइमोसिन हार्मोन बनेगा, T for T lymphocytes और टी फॉर थाइमोसिन हार्मोन्स, इनकी सहायता से होगा। और थाइमोसिन हार्मोन कहाँ से निकलेगा, थाइमस ग्रंथि से, तो टी फॉर थाइमस भी हो जाएगा। तो T for T lymphocytes.
T for T lymphocytes, T for thymus hormone और टी फॉर थाइमस ग्रंथि, तो थाइमस ग्लैंड्स। तो इस थाइमस ग्रंथ को हम लोग पढ़ चुके हैं। थाइमस ग्रंथि थाइमस ग्रंथि से आती है, क्योंकि ग्रंथि वाला हार्मोन्स वाला चैप्टर हम लोग पढ़ चुके हैं एंडोक्राइन सिस्टम नाम से, एंडोक्राइन सिस्टम नाम से हम लोग पढ़ चुके हैं। तो बी लिम्फोसाइट्स बोन मैरो में इसका विकास होगा, B for boy B lymphocyte, B for bone marrow. T lymphocyte का विकास कहाँ होगा? थाइमस ग्रंथि में। ये बी लिम्फोसाइट विकसित हो जाने के बाद, विकसित हो जाने के बाद लिम्फ नोड के कार्टिकल एरिया में रहते हैं, जबकि टी लिम्फोसाइट्स विकसित हो जाने के बाद लिम्फ नोड के पैराकार्टिकल एरिया में रहते हैं, पैराकार्टिकल एरिया में। बी लिम्फोसाइट्स है तो बी के आसपास क्या है? बी के आसपास सी है, तो ये सी फॉर कार्टिकल, तो कार्टिकल एरिया में रहेगा। कौन? बी लिम्फोसाइट्स कार्टिकल एरिया में रहेगा। टी लिम्फोसाइट्स, टी के आसपास क्या है? टी के आसपास पी है, तो पैराकार्टिकल एरिया में रहेगा टी लिम्फोसाइट्स। तो कौन कार्टिकल में रहेगा, कौन पार्ट पैराकार्टिकल एरिया में रहेगा, आपको पता हो जाएगा। कार्टिकल एरिया कार्टिकल बी के आसपास है, तो बी लिम्फोसाइट्स कार्टिकल एरिया में रहेगा, तो टी लिम्फोसाइट्स पैराकार्टिकल एरिया में हो जाएगा, पी टी के आसपास होगा। एबीसीडी में बी का मतलब टू होता है और टी का मतलब बीस होता है, टी का मतलब तो बी छोटा होता है तो ये इनकी संख्या कम होगी, बीस से पच्चीस परसेंट तक ये होगी। टी बड़ा है तो इनकी संख्या अधिक होगी, पचहत्तर से अस्सी परसेंट तक होगी। बी छोटा है तो इनका जीवन काल भी कम होगा, कुछ दिनों का ही जीवन काल होगा। टी बड़ा है तो इनका जीवन काल भी अधिक होगा, चार से पाँच वर्षों तक का जीवन काल होगा इनका। ये antibody medi mediated immunity A M I या ह्यूमरल इम्यूनिटी से बोलते हैं, ये बनाती हैं। एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी का मतलब कि जिसमें जिस इम्यूनिटी में मीडिएटर का काम एंटीबॉडी करती है, यानी कि एंटीबॉडी बनाकर पैथोजेंस को मारना, अभी हम लोग बताए थे, थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में आएगा। टी लिम्फोसाइट्स क्या करती है? सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी बनाती है, सी एम आई या, या सेलुलर इम्यूनिटी भी बोलते हैं इसे, यानी कि कोशिकाओं, कोशिकाओं के द्वारा, जिसमें जिस इम्यूनिटी में मीडिएटर काम कोशिकाएं करती है, यानी कि कोशिकाओं के द्वारा इम्यूनिटी का काम करना। ये दो प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बनी है B lymphocytes, plasma B cells और मेमोरी b cells, अभी पीछे हम देखे थे। और ये चार प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बनती है। बी छोटा है तो कम से, यानी कि दो ही प्रकार से मिलकर बनी है। टी बड़ा है तो चार प्रकार से मिलकर बनी है, helper T cells, killer T cells, suppressor T cells और मेमोरी टी सेल्स।
लिम्फोसाइट्स दो प्रकार का होता है, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट्स। बी लिम्फोसाइट्स दो प्रकार, दो कोशिका, दो प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बनती है, प्लाज्मा b cells और मेमोरी b cells. तो प्लाज्मा b cells क्या करता है? इन्हें इफेक्टिव b cells से बोल सकते हैं। प्लाज्मा b cells को इफेक्ट, क्योंकि b cells दो ही प्रकार कोशिका से मिलकर बनता है ना, एक प्लाज्मा से एक मेमोरी से। तो मेमोरी तो यादाश्त का काम करता है, तो बचा कौन? प्लाज्मा। तो प्लाज्मा इफेक्टिव होता है, प्रभावशाली प्लाज्मा होता है, तो इफेक्टिव b cells इसी को बोलते हैं। ये प्रतिदिन 20 ट्रिलियन में एंटीबॉडी बनाती है। बी का मतलब दो होता है, तो दो पर जीरो लगा देंगे तो 20 ट्रिलियन एंटीबॉडी बनाती है। इसीलिए इन्हें एंटीबॉडी का फैक्ट्री भी बोलते हैं। प्लाज्मा b cells को एंटीबॉडी का फैक्ट्री बोलते हैं। Memory B cells, memory B cells ये क्या होती है? ये माइक्रोब्स, ये माइक्रोब्स अथवा पैथोजन्स हम बता चुके हैं पहले ही, ह्यूमन डिजीज में बता चुके हैं, कई बार बता चुके हैं कि जो रोग उत्पन्न करने वाला हो, जीव होता है उसे पैथोजन्स बोलते हैं। तो पैथोजन्स के बारे में सूचनाएं याद कर लेती हैं और याद करके उसको प्लीहा एवं ग्रंथि लिम्फ नोड में स्टोर कर लेती हैं, ताकि भविष्य में ये सूचनाएं काम करें और इस प्रकार का कोई भी पैथोजन्स आए तो उनके खिलाफ तुरंत एक्शन लिया जा सके। इसलिए मेमोरी ये सूचनाओं को याद करके संग्रहित कर लेती हैं। ये तो सबको पता है कि मेमोरी b cells है तो सूचनाओं को याद कर लेगी, मेमोरी का काम करेगी, लेकिन इसको स्टोर कहाँ करेगी ये याद करना है आपको। तो स्टोर क्या कहाँ करेगी? प्लीहा में और ग्रंथि में, यानी कि लिम्फ नोड में और स्प्लीन में, ये याद रखेंगे। अब टी को टी सेल्स, टी सेल्स चार प्रकार कोशिकाओं से मिलकर बनी है ना, helper T cells, killer T cells, suppressor T cells और memory T cells. Helper T cells ये सर्वाधिक संख्या में होती है, हेल्प करने वाले लोग सर्वाधिक होने चाहिए ना, तभी तो कोई काम होगा, कम हो गए तो नहीं काम होगा। तो हेल्प करने वाले लोग अधिक होने चाहिए, तो सर्वाधिक टी कोशिका कौन होती है? हेल्पर टी कोशिका होती है, हेल्पर टी सेल्स। ये बी लिम्फोसाइट्स को एंटीबॉडी बनाने हेतु प्रेरित करती है। अभी हम लोग देखें पीछे, ये बी लिम्फोसाइट्स, ये बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स। तो बी लिम्फोसाइट्स एंटीबॉडी, एंटीबॉडी बनाती है ना, और बी लिम्फोसाइट्स में कौन बनाती है? प्लाज्मा b cells बनाती है। बी लिम्फोसाइट्स भी दो प्रकार कोशिकाओं से मिलकर बनती है ना, मेमोरी b cells और प्लाज्मा b cells. तो मेमोरी b cells तो यादाश्त का काम करती है, याद को संग्रहित कहाँ करती है? ग्रंथि, लिम्फ नोड में और स्प्लीन, प्लीहा में संग्रहित करती है। और b cells क्या करती है? बीस ट्रिलियन एंटीबॉडी बनाती है, इन्हें एंटीबॉडी की फैक्ट्री बोलते हैं। तो निर्माण कौन करती है? प्लाज्मा b cells. तो इसे याद कौन दिलाता है प्लाज्मा b cells को? यही हेल्पर टी सेल्स। हेल्प यही का, यही तो हेल्प करता है कि ये बी लिम्फोसाइट्स को एंटीबॉडी है तो प्रेरित करता है, यानी कि बी लिम्फोसाइट्स को मतलब कि helper B cells, plasma B cells को। ये किलर टी सेल्स को स्टिमुलेट करती है। अभी इसमें आएगा किलर टी सेल्स, ये वाला किलर टी सेल्स, इसे भी एक्टिवेट करती है, यही हेल्प हेल्प दोनों का करती है, उसको भी एक्टिवेट करती है कि तुम प्लाज्मा एंटीबॉडी बनाओ, इसे एक्टिवेट करती है कि जो जो खराब हो चुके उनको मार दो जाकर, तो ये दोनों को स्टिमुलेट करती है। और इन्फेक्शन के साइड में मैक्रोफेज यानी कि एंटीजन्स, मैक्रोफेज का मतलब कि जो पैथोजेंस है, पैथोजेंस पर अटैक भी करती है ये। कौन? हेल्पर टी सेल्स। तो सबका काम कर ली ना, यानी कि किलर का कभी काम कर ली। ये क्या करी, पहले एंटीबॉडी बनाने के लिए प्लाज्मा बी सेल्स को एक्टिवेट कर दी कि भाई चल उठ प्लाज्मा बना, प्लाज्मा एंटीबॉडी बना, एंटीबॉडी बना, तो प्लाज्मा बी सेल्स को एक्टिवेट कर दी। ये क्या करी, किलर सेल्स टी सेल्स को भी एक्टिवेट कर दी। किलर टी सेल्स को जा भाई जो भी खराब हो गई उनको मार दो, तो किलर टी सेल्स को भी एक्टिवेट कर दी। और जरूरत पड़ने पर एंटी जनरल पैथोजेंस जो होते हैं उन पर अटैक भी कर दी जरूरत पड़ने पर, तो ये सबकी सहायता कर रही है। किलर टी सेल्स क्या करती है, इन्हें साइटोटॉक्सिक सेल्स कहते हैं। टॉक्सिक का मतलब होता है जहर, तो साइटो का मतलब सेल, साइटो मतलब सेल, इसलिए तो स्टडी ऑफ सेल को साइटोलॉजी बोलते हैं ना। तो साइटो का मतलब सेल और टॉक्सिक का मतलब जहर, यानी कि ऐसी कोशिका जो जहर बन चुकी है। जहर कैसे बन चुकी है? पैथोजेंस, इन्फेक्टेड बॉडी सेल्स और कैंसर, यानी कि पैथोजेंस यानी कि जो रोग उत्पन्न करता है, जो बाहर से पैथोजेंस आया है वो भी तो कोशिका ही है ना। तो पैथोजेंस जो बाहर से आया है, जो रोग उत्पन्न करने वाला है, उसको भी, और शरीर के ही इन्फेक्टेड बॉडी सेल्स को भी, यानी कि शरीर की है ऐसी कोशिका जो इसके प्रभाव में आ चुकी है, जो इससे प्रभावित हो चुकी है, जो खराब हो चुकी है, उसको भी मार देता है। और कैंसर सेल्स जो कैंसर से प्रभावित हो चुकी है कोशिका, उनको भी मारने लगता है ये, और पैथोजेंस को भी मारता है, तो सबको मारने लगता है, इसीलिए साइटोटॉक्सिक बोलते हैं इसे। साइटोटॉक्सिक यानी कोशिका का जहर इत्यादि पर डायरेक्टली अटैक करती हैं। कौन करती है? किलर। किल मतलब मारना ना, जिससे पेरोफेनिन या साइटोलिसिन ये हार्मोन्स है, इसका उत्पादन होता है। और ये हार्मोन्स क्या करता है? पेरफोरिन। पोर का मतलब पोरफोरिन, ये है पोरफोरिन। पोर का मतलब होता है, हम पहले ही बता चुके हैं, पोर का मतलब होता है छिद्र। स्केलेटल सिस्टम में इस बात को डिस्कस कर चुके हैं कि पोर जहां भी देखें उसका मतलब होता है छिद्र। तो पोरफोरिन या साइटोलिसिन ये हार्मोन्स है। तो पोर ना इसमें वर्ड आया तो ये क्या करेगा, कोशिकाओं में ही छेद कर देगा और छेद करके उसे नष्ट कर देगा। कई कई कोशिकाओं में छेद करेगा चारों तरफ से तो नष्ट हो जाएगी, तो कोशिकाओं में छेद करके ये नष्ट कर देता है। कौन करता है? Killer T cells.
अब सप्रेसर टी सेल्स क्या करता है? ये immune system को इस प्रकार नियमित करता है जिससे कि स्वयं के बॉडी सेल्स के प्रति अटैक ना हो। सप्रेसर सप्रेसर इस प्रकार इसका इस, इसके ऊपर इस प्रकार का प्रेशर प्रेशर है कि सबको सुरक्षित सुरक्षा प्रदान कर पाए। ये ऐसा सुनिश्चित कर पाए कि immune system ऐसा बना पाए जिससे कि स्वयं के बॉडी सेल्स के प्रति कोई अटैक ना हो, कोई अटैक ना कर पाए, इस प्रकार का माहौल बना सके, इसके ऊपर ये कार्य होता है। मेमोरी टी सेल्स नाम है मेमोरी तो सूचनाओं को याद करेगा ये। ये माइक्रोब्स अथवा पैथोजन्स जो बाहर से रोग उत्पन्न करने वाला आया है पैथोजन्स तो पैथोजन्स के बारे में सूचनाएँ याद करके उन्हें संग्रहित कर लेता है। ये काम b cells का मेमोरी b cells भी करता है, वो भी सूचनाओं को याद करता है। कहाँ संग्रहित करता है? ग्रंथि में और प्लीहा में। बता चुके हैं। नेक्स्ट देखते हैं इंटरफेरेंस। हम लोग पढ़ रहे हैं सेकेंड लाइन ऑफ़ डिफेंस। हम लोग पढ़ रहे हैं सेकेंड लाइन ऑफ़ डिफेंस और सेकेंड लाइन ऑफ़ डिफेंस में हम लोग WBC, interference, inflammatory reaction, fever, NK cells और कंप्लीमेंट्री प्रोटीन्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसमें से डब्ल्यूबीसी को विस्तार से हमने पढ़ा है अभी। अब interference, inflammatory reaction, fever, NK cells और कंप्लीमेंट्री प्रोटीन्स के बारे में पढ़ते हैं। इंटरफेरेंस इंटरफेरेंस यदि कोई सेल्स किसी पैथोजन से संक्रमित हो जाती है, अंदर पैथोजन्स आ गया है रोग उत्पन्न करने वाला, और उस पैथोजन से कोई सेल्स अगर किसी प्रकार से संक्रमित हो जाती है तो ज़्यादा संभावना का है किलर सेल्स आएगी, उसे मार देगी। लेकिन ये भी अगर नहीं हो पाया तो वो कोशिका क्या करती है, स्वयं के स्वयं ही वो कोशिका स्वयं ही एक इंटरफेरॉन रिलीज़ करने लगती है। और ये इंटरफेरॉन क्या करता है, कोशिका के बाहर चारों ओर एक आवरण बना लेता है। और इस आवरण से क्या होता है, अन्य कोशिका सुरक्षित रह जाती है, अन्य कोशिकाएँ प्रभावित नहीं होती है। पैथोजन से संक्रमित हो जाती है तो स्वतः ही इंटरफेरॉन प्रोटीन का स्राव करते हैं। यह स्राव कोशिका के चारों ओर एक आवरण बना देता है तथा अन्य कोशिकाओं को संक्रमित होने से बचा लेता है, क्योंकि उसके बाहर आवरण हो जाएगा, आवरण हो जाएगा तो पैथोजन्स का प्रभाव दूसरी कोशिका पर, पास वाली कोशिका पर नहीं जाएगा। तो इस प्रकार से टाइप्स ऑफ़ इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन भी दो प्रकार का होता है, तीन प्रकार का होता है इंटरफेरॉन। इंटरफेरेंस तीन प्रकार का होता है, alpha, alpha interference, beta interference और गामा इंटरफेरेंस।
इंटरफेरेंस तीन प्रकार का होता है, अल्फा इंटरफेरेंस, बीटा इंटरफेरेंस और गामा इंटरफेरेंस। अल्फा इंटरफेरेंस बी और टी कोशिका द्वारा स्रावण होता है अल्फा इंटरफेरेंस का। बीटा इंटरफेरेंस का स्रावण फाइब्रोब्लास्ट कोशिकाएं करती हैं, फाइब्रोब्लास्ट। और गामा इंटरफेरेंस का स्रावण एनके सेल्स, एनके कोशिका यानी कि नेचुरल किलर कोशिका इसका स्रावण करती है। अभी नेचुरल किलर, किलर कोशिका के बारे में देखेंगे अभी। इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन, इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन यानी कि सूजन, यानी कहीं पर सूजन आ जाता है ना कहीं, तो सूजन क्यों आता है, इस, ये इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन है। इन्फ्लेमेशन की क्रिया हिस्टामिन एवं प्रोस्टाग्लैंडिन के स्रावण से होती है। ये दोनों प्रोटीन है, हिस्टामिन और प्रोस्टाग्लैंडिन प्रोटीन है। इन ये प्रोटीन के स्रावण से ये रिएक्शन होता है, इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन, जिसके चार मुख्य पहचान है। चार पहचान कौन कौन से हैं? वहां पर दर्द होगा, जहां पे इन्फ्लेमेशन की क्रिया होगी, सूजन होगा, वहां पे दर्द होगा, वहां पे सूजन आ जाएगा, ट्यूमर हो जाएगा, लाल हो जाएगा, रिडर जिसे बोलते हैं, रडर, लाल हो जाएगा, हल्का गर्म हो जाएगा वहां पर, यानी कि अन्य जहां अन्य शरीर जितना टेम्परेचर होगा वहां का थोड़ा सा ज़्यादा हल्का गर्म हो जाएगा। हिस्टामिन एवं प्रोस्टाग्लैंडिन, इन दोनों को याद रखेंगे, इन्हीं के द्वारा इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन होता है। हिस्टामिन और प्रोस्टाग्लैंडिन को डैमेज्ड मास्ट सेल्स एवं बेसोफिल्स बनाती है। बनाती कौन है? बेसोफिल्स। हमने कोई डब्ल्यूबीसी को पांच प्रकार से देखा था ना, इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स, एसिडोफिल्स, लिम्फोसाइट्स, मोनोसाइट्स। तो इस प्रकार से पांच भागों में बांटा था डब्ल्यूबीसी को। तो सबसे जो बेसोफिल्स थी वो बेसोफिल्स ही हिस्टामिन और प्रोस्टाग्लैंडिन बनाती है, और ये क्या करती है, ये इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन कराती हैं। लाल हो जाना, लाल कैसे होता है? रेडर, लाल हो जाना, लाल कैसे होता है? इन्फ्लेमेशन की ओर ब्लड फ्लो बढ़ जाता है। जहां पर इन्फ्लेमेशन होता है शरीर के सभी अन्य अंगों से, अन्य अंगों जितना ब्लड फ्लो होता है वहां पर ज्यादा ब्लड फ्लो होने लगता है। जहां पर भी ये रिएक्शन होता है, इन्फ्लेमेशन रिएक्शन, वहां पर ब्लड फ्लो ज्यादा हो जाता है। और जब ब्लड ज्यादा वहां जाने लगता है, ब्लड फ्लो ज्यादा हो जाता है, तो वो ब्लड कैसा होता है, लाल होता है, तो वहां पर अधिक अधिक लाल हो जाता है। शरीर के जहां अन्य भागों पर जितना लालिमा होती है उस वहां पर ज्यादा हो जाती है, तो इस प्रकार बोलते हैं कि वहां लाल हो गया, तो वहां लाल हो जाता है। इसे वेसोडिलेशन बोलते हैं, इस प्रोसेस को वेसोडिलेशन बोलते हैं। सूजन, सूजन कैसे आता है? जब ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा, जब ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा तो ब्लड फ्लो इस कोई भी नली है, ब्लड किसमें बहता है, नलिकाओं में ही बहता है। तो जब ब्लड फ्लो बहता बढ़, बढ़ जाएगा तो नलिकाओं में दबाव पड़ेगा ना बाहर की ओर, और जब बाहर की ओर दबाव पड़ेगा तो नलिकाएं फैलेंगी, क्योंकि ब्लड फ्लो बढ़ रहा है तो अंदर से दबाव बढ़ेगा तो नलिकाएं फैलेंगी, रक्त नलिकाएं, और फैलेंगी तो उनके जो रक्त नलिकाएं जिन कोशिका से मिलकर बनी है तो कोशिका थोड़ी दूर, थोड़ी थोड़ी दूर दूर हो जाएंगे, तभी तो फैलेंगी ना।
सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस कैसे बनता है? मॉलिक्यूल्स दूर दूर होते हैं तभी तो बनता है। तो उसी प्रकार से जब अंदर से दबाव बढ़ेगा तो नलिका फैलेगी और उसके, उसमें कोशिका जो है वो थोड़े दूर दूर हो जाएंगे। जब कोशिका दूर दूर होने के उनके बीच में स्थान मिलेगा, थोड़ा सा गैप मिलेगा। और हम सर्कुलेटरी सिस्टम में इस बात को डिस्कस कर चुके हैं कि डब्ल्यूबीसी अनियमित प्रकार की होती है, तो वहां से डब्ल्यूबीसी कभी कभी क्या होगी, उस जो थोड़ा सा गैप मिलेगा उसमें से नलिका से बाहर निकल जाएगी। ब्लड फ्लो बढ़ने से रक्त नलिकाओं का व्यास बढ़ जाता है, जिससे उसके वाल्स में उपस्थित सेल्स के बीच की दूरी बढ़ जाती है। अतः रक्त से कुछ कणिकाएं रक्त नलिकाओं से बाहर आ जाती है, जिससे सूजन आ जाता है। हमने अभी बताया। दर्द, दर्द कैसे फिर होता है? इन्फ्लेमेशन की ओर ध्यान आकर्षण हेतु पेन रिसेप्टर सक्रिय हो जाता है। जब इन्फ्लेमेशन हो जाता है, ये डब्ल्यूबीसी का कोई डब्ल्यूबीसी रक्त नलिकाओं से बाहर आ जाती है तो सूजन हो जाता है वहां पर, और सूजन होता है तो उस पर ध्यान आकर्षण करने के लिए, ताकि शरीर का वहां पर ध्यान जाए, इसके लिए दर्द पेन रिसेप्टर सक्रिय हो जाता है, और पेन रिसेप्टर जब सक्रिय हो जाता है तो ये दर्द का अनुभव कराता है पेन रिसेप्टर, तो दर्द होने लगता है। हल्का गर्म कैसे हो जाता है? कोशिकाओं की सक्रियता बढ़ जाती है ना, संबंधित भाग पर, यानी कि जहां पर सूजन आ गई है वहां पर कोशिकाओं की सक्रियता बढ़ जाती है। उसको सही सामान्य अवस्था में लाने के लिए कोशिकाओं की सक्रियता बढ़ जाती है आसपास के, तो कोशिकाओं की सक्रियता बढ़ जाती है तो वहां पर काम अधिक होता है तो थोड़ा सा हल्का गर्म हो जाता है। आप जानते हैं कि कार्य करने से गतिज ऊर्जा प्राप्त होती है ना, क्या गतिज ऊर्जा करने से काम होता है, फिजिक्स के में जानते हैं। फीवर कैसे आ जाता है? पायरोक्सिया इसे बोलते हैं, फीवर पायरोक्सिया। शरीर का तापमान पायरोजेंस, पायरोजेंस के कारण बढ़ जाता है। पायरोजेंस क्या है? ये टेम्परेचर जनरेटिंग केमिकल है। टेम्परेचर जनरेटिंग केमिकल का मतलब कि ये टेम्परेचर जनरेट करता है। और शरीर का तापमान किससे बढ़ता है? पायरोजेंस के कारण। पायरोजेंस, इसी इसलिए इसे पायरोक्सिया बोलते हैं। पायरोजेंस के कारण इसे पायरोक्सिया बोलते हैं। पायरोक्सिया का मतलब फीवर, और फीवर का मतलब पायरोक्सिया। पायरोक्सिया किसके कारण होगा? पायरोजेंस के कारण। पायरोजेंस क्या करता है? टेम्परेचर बढ़ा देता है। प्रोस्टाग्लैंडिन और हाइपो प्रोस्टाग्लैंडिन जो है हाइपोथैलेमस को स्टिमुलेट करता है। अभी जो प्रोस्टाग्लैंडिन देखे, ये इसके बाद हाइपोथैलेमस तापमान बढ़ाता है। हम लोग नर्वस सिस्टम में ही पढ़ चुके हैं कि हाइपोथैलेमस एक शरीर मस्तिष्क का एक भाग है, तो वो टेम्परेचर इंक्रीज करता है, तापमान बढ़ाने का काम करता है। तापमान बढ़ने से फाइगोसाइट्स कोशिका, जिसे न्यूट्रोफिल्स कहते हैं, स्टिमुलेट होकर तेजी से पैथोजेंस को नष्ट करने लगती है। कौन नष्ट करने? फाइगोसाइट्स कोशिका। हम लोग पीछे पड़ चुके हैं अभी इसी स्लाइड में, इसी चैप्टर में, कि फाइगोसाइट्स कोशिका जो न्यूट्रोफिल्स होती है वो पैथोजेंस को नष्ट करने लगती है।
वो फिर हार्मोन्स रिलीज़ करती है और हार्मोन्स रिलीज़ करके पैथोजेंस में छेद करने लगती है चारों तरफ़ से, और छेद करने लगती है तो वो नष्ट हो जाता है। तापमान बढ़ने से ब्लड के ब्लड में आयरन और जिंक होते हैं तो ब्लड में आयरन और जिंक जो होते हैं वो लीवर यकृत में संचित होने लगते हैं, जिससे पैथोजन स्वयं में मल्टीप्लाई नहीं करता। पर पैथोजन जो होता है, रोग कारक जो होता है, उसको स्वयं में मल्टीप्लाई करने के लिए आयरन और जिंक की आवश्यकता होती है। लेकिन अगर तापमान बढ़ गया तो तापमान बढ़ने, यानी कि तापमान बढ़ने का मतलब फीवर आ गया, पायरो पायरेक्सिया आ गया, पायरोजेंस के कारण आ गया। तो तापमान बढ़ गया तो क्या होगा, आयरन और जिंक जो है लीवर में जाकर स्टोर होने लगेगा, और जब लीवर में जाकर स्टोर होने लगेगा तो ये आयरन और जिंक पैथोजेंस को मिल नहीं पाएगा, और जब पैथोजेंस को मिल मिल नहीं पाएगा तो स्वयं में मल्टीप्लाई करके बहुत ज़्यादा नहीं हो पाएगा। लेकिन अधिक अगर बहुत ज़्यादा तापमान बढ़ जाए तो ये न्यूरॉन्स के लिए हानिकारक होता है। न्यूरॉन्स जिससे नर्वस सिस्टम बना होता है, मस्तिष्क कोशिकाएँ, न्यूरॉन्स को मस्तिष्क कोशिकाओं को न्यूरॉन्स बोलते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा अगर टेम्परेचर बढ़ जाए तो न्यूरॉन्स के लिए हानिकारक होता है ये। Natural killer cells, NK cells, NK cells मतलब नेचुरल किलर सेल्स, ये शरीर के उस सेल्स को नष्ट कर देता है जो पैथोजेंस के कारण खराब हो चुका होता है। पैथोजेंस जिसको, जिस पर अटैक कर चुका होता है, पैथोजेंस मतलब रोग कारक जिस पर अटैक कर चुका है, जिस कोशिका पर, वो कोशिका खराब हो चुकी है और उस कोशिका पे खराब हो चुकी है तो उसे एनके सेल्स खा जाता है, उसे मार देता है एनके सेल्स। नेचुरल किलर नाम ही है इसका, किलर। उसके बाद कंप्लीमेंट प्रोटीन्स, ये थर्टी तीस प्लाज्मा प्रोटीन का ग्रुप है जो अक्रिय रूप में रहता है, इसका निर्माण यकृत में होता है। ये अन्य प्रतिरक्षी क्रियाओं में सहायता करते हैं। सभी प्रोटीन, बहुत सारी प्रतिरक्षी क्रियाएँ होती है जो शरीर में, उसमें सहायता करते हैं कंप्लीमेंट प्रोटीन्स। डब्ल्यूबीसी जब रक्त नलिकाओं से निकलकर रक्त से बाहर आ जाती है, हमने बताया था ना, जब ब्लड फ्लो बहता है, बढ़ता है, जब सूजन हो जाती है, जब लाल होता है, कैसे लाल होता है? ब्लड फ्लो बढ़ने के कारण। जब ब्लड फ्लो बढ़ता है तो रक्त नलिकाओं का व्यास बढ़ जाता है, रक्त नलिकाएं फैल जाती है तो व्यास बढ़ता है, तो रक्त नलिकाओं जिन कोशिकाओं से मिलकर बनी है तो उन कोशिकाओं की दूरी बढ़ जाती है और बीच में थोड़ा सा गैप आ जाता है, और कभी-कभी इस गैप से डब्ल्यूबीसी की कोई कस, कोई डब्ल्यूबीसी कोई डब्ल्यूबीसी निकल जाती है और बाहर निकल जाती है, तो इसी को हम लोग सूजन बोलते हैं, सूजन आ जाता है। और इस पार्ट, इस प्रक्रिया को डायापेडेसिस बोलते हैं, डायापेडेसिस इस प्रक्रिया को, यानी कि डब्ल्यूबीसी जब रक्त नलिकाओं से निकलकर रक्त से बाहर आ जाते हैं तो इस प्रक्रिया को डायापेडेसिस बोलते हैं। ऐसा अधिकांशतः न्यूट्रोफिल्स करती है, क्योंकि हम लोग सर्कुलेटरी सिस्टम में ही पढ़ चुके हैं कि मोनोसाइट्स, मोना डार्लिंग सबसे लंबी होती है, तो मोनोसाइट्स कोशिका सबसे बड़ी कोशिका है, और सबसे छोटी कोशिका कौन सा होती है? न्यूट्रोफिल्स होती है, लेकिन संख्या में तो सर्वाधिक होती है, लेकिन सबसे छोटी होती है। तो सबसे छोटी होने के कारण अधिकांशतः, ऐसे गारंटी नहीं कि यहीं जाएगी, लेकिन अधिकांशतः यहीं करती है ऐसा डायफेसिस की क्रिया, डायपेडिसिस की क्रिया।
हम लोग फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस पढ़ चुके हैं, सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस पढ़ चुके हैं, और नेक्स्ट है और लास्ट है third line of defence. Third of line of defence जिसे नॉन स्पेसिफिक डिफेंस कहते हैं। नॉन स्पेसिफिक डिफेंस में पहले ही बता चुके क्या होता है, एंटीजन का निर्माण होता है। किसी एंटीबॉडी के प्रति एंटीजन का निर्माण होता है और एंटीजन का निर्माण करके तब उसको पैथोजेंस को खाया जाता है, पैथोजन को नष्ट किया जाता है। एंटीजन प्रतिजन, किसी कण को प्रतिजन होने के लिए क्या क्या शर्तें हैं? तो किसी कण को प्रतिजन होने के लिए निम्नलिखित शर्तें हैं। पहली शर्त की हाई मॉलिक्यूलर वेट होना चाहिए, उसका भार जो है, उसका वेट जो होता है दस हजार डाल्टन से अधिक का होना चाहिए, कम से कम दस हजार डाल्टन तक होना चाहिए। Capacity to institute an immune reaction, कोई इम्यूनिटी का रिएक्शन वो कर पाए, ऐसा ऐसा उसके पास कैपेसिटी होनी चाहिए। Capacity to react with antibody, antigen है तो एंटीबॉडी के पास के साथ रिएक्ट होना चाहिए, इसका रिएक्शन होना चाहिए। इन्फ्लेमेशन रिएक्शन के प्रति भी रिएक्शन होना चाहिए, इम्यूनिटी रिएक्शन के प्रति, और ये एंटीबॉडी के प्रति रिएक्शन होना चाहिए। It should be unrelated to body, यानी कि शरीर का ये कोई पदार्थ नहीं होना चाहिए, बाहर से आना चाहिए। प्रतिरक्षी क्या? प्रतिरक्षी एंटीबॉडी, ये आप देख सकते हैं एंटीजन्स कई प्रकार के होते हैं एंटीजन्स, इसकी आकृति ही देख लीजिए कई प्रकार के हैं। ये ऐसा सीढ़ीदार है, ये ऐसा इस प्रकार से तिरछे में है, ये बिल्कुल इस प्रकार से है, कोनिकल है, ये थोड़ा सा गोलाकार साइड में साइड में है, ये थोड़ा सा इस प्रकार शेप में है, और ये चड्डी के शेप में है। तो कई प्रकार से कई शेप में होते हैं एंटीजन्स। एंटीबॉडी, इसमें वाई आकार की चार पेप्टाइड श्रृंखलाएं होती हैं। आप देख रहे हैं ये एंटीजन्स है, इसमें वाई आकार की चार पेप्टाइड श्रृंखला है, एक ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है। चार पेप्टाइड श्रृंखलाएं हैं वाई आकार की, जिसमें से दो भारी और दो हल्की हैं। ये दोनों जो है भारी हैं, ये वाली और ये वाली, ये दोनों भारी हैं और ये दो हल्की हैं और ये भी हल्की हैं, तो दो भारी और दो हल्की हैं। हल्की पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला, हल्की वाली पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला 220 अमीनो अम्ल, ये 220 अमीनो अम्ल से मिलकर बनी होती है हल्की वाली, और इनका भार जो है पच्चीस हजार डाल्टन होता है। हल्की वाली का भार पच्चीस हजार डाल्टन होता है, 220 अमीनो अम्ल से बनी होती, भार पच्चीस हजार डाल्टन होता है, इसे याद करना होगा आपको। और भारी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं, भारी कौन सी है? ये वाली भारी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं 440 अमीनो अम्ल से बनती है। ये 200, हल्की वाली 220 और ये भारी वाली 440। इनका भार पचास हजार डाल्टन होता है, इन दोनों का भार पचास हजार डाल्टन होता है, इन दोनों का पच्चीस हजार डाल्टन और इन दोनों का भार पचास हजार डाल्टन होता है। दोनों श्रृंखलाओं में, इसको मिटा दें थोड़ा सा, दोनों श्रृंखलाओं में NH2 सिरे की ओर अस्थिर क्षेत्र, वेरिएबल रीजन, अस्थिर क्षेत्र, ये जो पीला रंग आपको दिख रहा है, ये इसमें भी पीला रंग जो दिख रहा है, दोनों में पीले रंग जो दिख रहे हैं, इधर भी पीले रंग, ये अस्थिर क्षेत्र है। इधर ही NH2 सिरा होता है, ये अस्थिर क्षेत्र है, और बाकी इधर का क्षेत्र स्थिर क्षेत्र होता है। यानी कि अस्थिर के बाद का क्षेत्र जो होता है, इधर भी अस्थिर के बाद का क्षेत्र जो होता है स्थिर क्षेत्र होता है, जिसे सी डबल ओ एच सिरा बोलते हैं। स्थिर क्षेत्र की ओर क्या होता है, सी डबल ओ एच सिरा, और इधर एन एच टू सिरा बोलते हैं। ये एन एच टू सिरा, ये भी इधर एन एच टू सिरा, इधर सी डबल ओ एच सिरा। तो इधर का रीजन वेरिएबल रीजन होता है, जिसे ये वाला रीजन वेरिएबल रीजन होता है, जिसे एन एच टू सिरा बोलते हैं। इधर भी वाला भी रीजन भी वेरिएबल रीजन होता है, एन एच टू सिरा, और बाकी ये, ये रीजन सी डबल ओ एच सिरा होता है, और ये स्थिर क्षेत्र होता है, कांस्टेंट रीजन होता है। दोनों श्रृंखलाओं के अस्थिर क्षेत्र पर प्रतिजन जुड़ते हैं, इसे प्रतिजन स्थल बंध। प्रतिजन जहां जुड़ते हैं, जहां बंध जाते हैं, जहां आकर बंध जाते हैं, उसी को बोलते हैं प्रतिजन स्थल बंध। ऐसा स्थल जहां पर प्रतिजन आकर बंध जाते हैं तो क्या बोलेंगे, प्रतिजन स्थल बंध। इसे ही पैराटॉप बोलते हैं, पैराटॉप, क्योंकि ये टॉप पर आकर बनते हैं ना, चोटी पर। ये इसमें होता क्या है, इसमें होता यह है कि ये जो होता है, आप यहाँ पर ऐसे देख रहे हैं, ऐसे जो जगह बन रहा है, यहाँ भी इस प्रकार से ऐसे जो जगह बन रहा है, यहीं पर आकर एंटीजन जुड़ जाते हैं। ये आकर एंटीजन, ये जो एंटीजन का विषय ऐसा ही है, तो ये एंटीजन आकर यहीं पर चिपक जाते हैं, और जब एक चिपक जाते हैं तो वहीं पर चिपका कर एंटीजन को डिस्ट्रॉय, नष्ट कर दिया जाता है। एंटीबॉडी क्या करती है, नष्ट, नष्ट कर देती है वहीं पर चिपका कर। तो इसीलिए बोलते हैं कि एंटीजन को, एंटीजन को ये खा जाती है। किसे खा जाती है, क्योंकि इसी पर चिपका लेती है। अब क्योंकि हमने देखा कि एंटीजन का शेप कई प्रकार का होता है, देखें आप, कहीं चड्डी के आकार का है, कहीं सीढ़ी के आकार का है, कहीं किसी आकार का है, कई प्रकार का शेप है इनका, कहीं कोनिकल है। तो इसी प्रकार से इनमें भी कई शेप होती है। जैसे ये जो एंटीबॉडी है ये सिर्फ इस वाले को चिपका पाएगी, इस वाले एंटीजन को चिपका पाएगी, बाकी किसी को नहीं चिपका पाएगी, क्योंकि बाकी इसमें फिट नहीं आएंगे। मान लीजिए इस वाले को अगर चिपकाना है तो एंटीबॉडी ऐसी होनी चाहिए थी, इसका शेप ऐसा होना चाहिए था, तब चिपकाएगी। तो इसलिए अलग-अलग प्रकार के एंटीजन के लिए अलग-अलग प्रकार की एंटीबॉडी की जरूरत होती है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एंटीबॉडी बनाकर, एंटीबॉडी बनाकर एंटीजन को चिपका कर मारा जा रहा है। तो इसीलिए इसे इस नॉन स्पेसिफिक डिफेंस या थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस बोलते हैं।
तो आप लोग हर लाइन ऑफ़ डिफेंस पढ़ चुके, फ़र्स्ट लाइन ऑफ़ डिफेंस पढ़ चुके, second line of first line of defence में बाहर से ही रोक दिया जाता है, सेकेंड लाइन ऑफ़ डिफेंस में अंदर आकर मारा जाता है पैथोजेंस को, लेकिन एंटीबॉडी बनाकर नहीं मारा, अभी एंटी नहीं बनाया जाता। थर्ड लाइन ऑफ़ डिफेंस में एंटीबॉडी बनाकर मारा जाता है। प्रतिरक्षा जो है, हम लोग immune system पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं तो immune system यानी कि प्रतिरक्षा कितने प्रकार की होती है? तो मुख्यतः ये दो प्रकार की होती है, एक सक्रिय प्रतिरक्षा एक्टिव इम्यूनिटी और एक निष्क्रिय प्रतिरक्षा पैसिव इम्यूनिटी। एक्टिव इम्यूनिटी यानी कि सक्रिय प्रतिरक्षा जो है ये दो प्रकार की होती है, नेचुरल और आर्टिफिशियल। नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी और आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी। नेचुरल और आर्टिफिशियल का मतलब आप लोग समझ रहे हैं। निष्क्रिय भी दो प्रकार की होगी, फिर नेचुरल और आर्टिफिशियल है भी, नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी और आर्टिफिशियल पैसिव इम्यूनिटी। लेकिन एक्टिव इम्यूनिटी और पैसिव इम्यूनिटी क्या है? एम एक्टिव इम्यूनिटी जब हमारे immune system के सेल्स स्वयं ही किसी पैथोजेंस के खिलाफ इम्यून रिस्पांस उत्पादित करते हैं, यानी कि जब शरीर में कोई पैथोजेंस, रोग कारक, कोई बीमारी देने वाला जीव, रोग कारक पैथोजन शरीर के अंदर पहुंच जाए और शरीर के अंदर जब वो पहुंच जाए तो हमारे शरीर से स्वतः ही उसके खिलाफ एंटीबॉडी बनने लगे। थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में, थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में एंटीबॉडी बनती है ना, अभी देखें हम लोग तो थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में जब हमारे शरीर, हमारा शरीर स्वयं ही उसके खिलाफ एंटीबॉडी बनाने लगे तो उसे सक्रिय बोलेंगे, एक्टिव बोलेंगे। लेकिन अगर स्वयं एंटीबॉडी न बना पाए उसके खिलाफ, कभी ऐसा भी हो सकता है ना कि उसके प्रति एंटीबॉडी बन ही नहीं पाए, ऐसा ही पैथोजेंस हो सकता है। जैसे कोरोना वायरस आया था जब कोरोना, तो कोरोना के खिलाफ एंटीबॉडी तैयार करने में लगभग डेढ़ साल लग गए, डेढ़ से दो साल लग गए, इसलिए और हमारा शरीर उसके खिलाफ एंटीबॉडी नहीं बना पा रहा था, बाहर से एंटीबॉडी बनाकर बनाने में डेढ़ साल लग गए। तो जो बाहर से एंटीबॉडी बनाया जाता है उसी को पैसिव इम्यूनिटी बोलते हैं। जो अपने आप शरीर में एंटीबॉडी बनता है उसे एक्टिव इम्यूनिटी, जो बाहर से एंटीबॉडी बनाकर शरीर में डाला जाता है उसे एक पैसिव इम्यूनिटी बोलते हैं, यानी कि वैक्सीन, सीधा सा बोले वैक्सीन। जब बाहर से बनी बनाई एंटीबॉडी शरीर में पहुंचा दी जाए वैक्सीन के माध्यम से तो उसे पैसिव इम्यूनिटी बोलते हैं। तो आप लोग आप लोग समझ गए होंगे। ये टॉपिक खत्म होता है। अगर आपको समझ में आया है, अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थोड़ा कमेंट वमेंट कर दिया करें कि अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, अच्छा लग रहा है तो भी, नहीं लग रहा है तो भी। धन्यवाद।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।